पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा उत्तरा फालगुनी नक्षत्र में साम चार बच कर पच्चिस मिनर तक चलते रहेंगे तर पश्चात हस्तेनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे उत्तरा फालगुनी नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी सूरे देव हैं आज के जन में जातक सुंदर लोगपरिय विद्या से धन लाभ करने वाले धनी और सस्त्र विद्या में निपूर होते हैं ऐसे जा तक आत्म पर संशा करने वाले आशाबादी, हसमुख, राजसी सौक रखने वाले, स्वाभिमानी, उच्छ सिक्षा से लाभानित होने वाले और अपने कर्टब्यों का पूर्ण रूप से पालन करने वाले होते हैं, जिनकी असमान सक्ती बहुत अच्छी होती है और यह मित्रों और संबंधियों से असने है रखने वाले भी होते हैं, जिदि सहयोगी लगन रहा दशा ठीक रही, सूर्य और बुद्ध की स्थिति अनकूल रही तो पून सफल होंगे, चंद्रमा आज पूरे दिन कन्या राशी में ही चलते रहेंगे, और अगले धाई दिनों तक कन्या राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राश स्वामी बुद्ध देव हैं, आज के चंद्रमा पर मंगल की सप्तम दृष्टी, केतू की नवम दृष्टी और साथी साथ शनी की दर्सम दृष्टी भी कायम रहेगी, मगर नक्षत्र सूरिका होगा, जिससे प्रवल दृष्टी बना रहेगा, राशनात्मक प्रयास सार्षक होंगे और मेहनत करने की प्रवित्ती बढ़ेगी, हर काम सूजबूज और पूरी तनमेता के साथ करने में सफल रहेंगे, विभागी सहियों और अधिकारियों की सकारात्मक पेरणा बनी रहेगी, मगर सनी की दसम दृष्टी और केतु की दवम दृष्टी के कारण कभी-कभी मन ने उदासीपन और मानसिक दबाव भी संभव है, सूर्य का नक्षट रहोने से सभाव में उगरता और उतावलापन परिलख्षित होगा, अता परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए, अपनी आंतरिक सूर्जा को सही और उप्युक्त जगा पर निवेशित करना चाहिए, आज का नक्षत उत्रा फाल्मुनी है, अता आज ही किसी को धन या उधारी पैसा नहीं देना चाहिए, अन्यथा वापसी में कई तरीके की अर्चने संभावित हैं, आज का राहु का शुगा साठे दस बज़े से बारह बज़े तक चलता रहेगा, अता है इस दोरा नवीन कार्योजनां की रूप रेखा, शुर्व्यात या कोई नया अनुबंध नहीं करना चाहिए, अन्यथा अबाल ही तो सकता है, मेश रासी वाले जात्कों के लिए चंद्रमाद छठने घर में चलते रहेंगे, मन में अच्छे विचारों के सालसाफ नकारात्मक भावना भी बनी रहेगी, मन को किसी एक बिसह पर एकागर करने में दिक्कत होगी, पारिवारिक सुख संतुष्टी में कमी महसूस करेंगे, मा के स्वास्ति प्रती चिंता बनी रहेगी, और संतुष्टी और साखी कमी का संकेत भी मिलता है, नवीन कार्योजनाओं के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा, हाला कि ब्यावसाईग गति जुधियां चलती रहेंगी और कायरेचेत परभावित नहीं होगा, आथिक पक्ष मजबूत रहेगा, संतान संबंधी मामलों या निकूलता मिलेगी, अध्यान अध्यापन में सहीयोग बना रहेगा और क्रतियोगी भावना विक्सित होगी, ब्रिश राशी वाले जात्कों के बहुत दिक छमता और सारीरी कुर्जया में विकास होगा, रचनात्मक क्रिया शिल्ता बनी रहेगी, बुद्धी चात्तुरे से अपने ब्यावसाई जटिविधियों में सफल रहेगे और आथिक लावमन मुताबिक मिलता जाएगा, अधुरे और रुके हुए कारे संपन्न होगे, मगर स्वास संबन्धी जटिल्ताएं बढ़ सकती हैं और पैसे की कमी महसूस होगी, संतान संबन्धी अनकूलता और सिक्षा प्रतियोगता में सफलता संभावित है, पारिवारी कुद्धेशों की पूर्ति होगी और खुश्नुमा माहौल बना रहेगा, नीजी निवेस और वाइबाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, मित्वन दासे वाले जात्कों की साकारात्मा कारी वर्जा बनी रहेगी और रचनात्मा प्रयास साथक होंगे, मगर माता के स्वास्त की चिंता और आर्थिक लेन देन के मामलों में ठोस और महत्पून रिर्ना सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए, हलाकि नई कारी और जिनाओं के लिए भागीदारी लावधायक रहेगी, शिच्छा प्रत्योगता में सफलता हासिल होगी, बच्चों से संबंधित सुखत समाचार मिल सकता है, सांदर सासन सत्ताव और रिकारियों का सही होग बना रहेगा, आपके आध्यातनी पूर्जा अस्तर में ब्रिध्धी होगी, नीजी निवेश और वयवाइक मामलों के लिए समय अनकूल रहेगा, मगस्वास संबंधि आवसक सावधानिया रहने चाहिए, करक राशिके जात्कों के लिए किये गए प्रयास पूरे होंगे, मगस्वास संबंधि सावधानिया रहने चाहिए, सिंग राशिवाले जात्कों को धन संबंधि मामलों में सहयोग मिलेगा, और आर्थिक लाव के नए असर क्राप्त होंगे, उट्साह और कारी चंपता में ब्रिद्धी होगी, अधूरे या रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे, नई कारी और जनाओं के प्रतियाप की सक्रिय सोच जारी रहेगी, मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव बना रहेगा, मगर बात-बात पर गुस्सा आना, अनावंशक उतावलापन और वारी में उगरता भी संभावित है, मिध्याथियों के लिए आज मेहनत वाला दिन है, साथिया नावंशक वाद विवाद उत्यादी का संक्यत भी मिलता है, साधानी अत्यक्षित है, और किसी सम्मारों में शामिल होने का मौका मिलेगा, कन्या राशी वाले जातक पुर जावान महसूस करेंगे, और सक्रियता बनी रहेगी, आर्थिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा, ब्यावसाइक योजनाओं में साज्यदारी सफलता दिलाएगी, मित्रों और सही योगियों से भी लाव संभव है, कारिच्षेतर में अस्थाहित विकास होगा, बड़े निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है, सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनद करनी पड़ेगी, वयवाहिक मामलों के लिए साम का समय अनकूल रहेगा, नीजी सम्मन प्रगाड होंगे, और स्वास सम्मन ब्यावसक सावधानी बनाए रखें, आर्थिक निवेश और ब्यापारिक लेंडें में सावधानी अपेच्छी थे, तुला राशी वाले जातकों के आर्थिक मामलों में ब्याय की इस्थिती, अंचाही यात्रा और अपने घर ग्रियास्ती पर खर्च की इस्थिती बनी रहेगी, और यदा कदर्मन में नगारात्मक विचारों का उतार चड़ा संभावित है, मगर सासर सत्ता वाधिकारियों का सही योग बना रहेगा, ब्यावसाई की योजिनाओं में अचानक विवाद या वुकावट की संभावना भी बनती है, पर इस्थितियों के अनुसार माहूल को सुल्जाने की कोशिश करनी चाहिए, संतान वाध सिख्षा प्रत्योगता में अनुकूलता बनी रहेगी, और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा, विश्चिक राशिवाले जात्कों की आय संभंधी संसाधनों की विद्धी होगी, और कारेक्षेति के उठ्थान की प्रविप्ति बनी रहेगी, अपने आपने उर्जावान महसूस करेंगे, और आध्यात में प्रेरणा का योगदान मिलेगा, पारिवारिक दाईत की पूर्ति होगी, व्यावसाई की वजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी, और विधागी सहयोग कायम रहेगा, आर्थिक लाव सामान रहेगा, आध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा, संतान संबंध ही बहु प्रतेक्षिक कार्य पूरे होंगे, वाणी की सौमेता बनाए रखें, अन्यथा आर्थिक नुक्सान हो सकता है, और इस्थित्यों के अमसार सामान जस्यापनाना आवश्यक होगा, धनुरासी वाले जात्कों के कारे छेत्र को सुचारू ढंक से चलाने की प्रवृत्ति बनी रहेगी, वो नई कार्य योजिनाओं के बिस्तार में सहयोग मिलेगा, मगर कुछ कामों में रुकावट और स्वास्त के प्रती चिंता का संकेत मिलता है, थोड़ा संगर्स मरसूस कर सकते हैं, मगर ब्यावसाईक योजिनाओं की जटिलता आप अपने बुद्धी करसल और मेहनत के बल पर सुचाने में सफल रहेगे, साजेदारी सफल रहेगी, भावनात्मक, उत्तेगना काइम रहेगी, फिर भी प्रतिकूल माहूल को अपने अमसार करते जाएंगे, सहीयोगियों से बाद विबाद संभावित है, अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे, मकर राश्य के जातों के उर्जास्तर और रातमिश्वास में बिद्धी होगी, कारेच्षेत की जिम्मेगारियां पूरी होंगी, आर्थिक लाफ सामानी रहेगा, नई वजनाव में निवेश, मगर साज्यदारी के कामों में रुकावर संभाव है, हलाके संभन्धित मामलों में उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा, नीजे सुख में कमी स्वास संभन्धि जतिलताएं, घर ग्रियास्ति में अनावसक वादिवाद और भ्रहम के इस्तिती भी पैदा हो सकती है, अनकुल माहौल और सामंज़ से बना कर रहना चाहिए, वयवाहिक मामलों के लिए आज का दी ननिकूल रहेगा, विद्याथियों को मेहनत करनी पड़ेगी, मगर वाहन सावधानी से चलाएं, कुम्भरास के जात्मों के लिए आजिक उन्नति का दोर जारी है, नई कारियोजनाए लावदाई होंगी, सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, मगर कुछ कामों में रुकावटे हो सकती है, चंद्रमा आठ्षने चल रहे हैं, ब्यावसाई की गाद और उल्जने संभावित है, अनावसा क्यात्रा, आठिक लाव में उतार चड़ाओ, स्वास संबन्धी जटिलताएं और मन में नकार अत्मक विचारों का उतार चाहाओ भी संभावित है, आलोचना के पात्र बन सकते हैं, वह हम धीरे और सालधानी से चलाएं, बिध्याथियों को अध्यान अध्यापन्वी सफलता मिलेगी, प्रियास जारी रखें, मीन दास्यवाले जात्मों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, कार्ज वजनाव में चल रही रुकाउटें दूर होंगी, और सरकारी कामकाज भूरे होंगे, आठिक लाव के लिए सहीयोग बना हुगा है, नीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें लाव मिलेगा, साजेदारी के मामले आज के लिए अनकूल रहेंगे, नीजी सम्मंद प्रगार होंगे, शिक्षा प्रत्योगता में प्रयास जारी रखें, संतान सम्मंदी चिंता में कमी आएगी और वयवाहि प्रयास तलिभूत होंगे, साथ ही स्वास सम्मंदी आवसक सावधानी बनाए रखें, आज के लिए वस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाएगा,